नेता प्रतिपक्ष के कहने पर ये एन पी आर और एन आर सी पर प्रस्ताव जो है पास कराया है। मतलब कि दो हज़ार दस का जो सवाल था और जो आपने जवाब दिया था वही जवाब आप यहाँ भी दीजिए।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप LiveCities देख रहे हैं। एन आर सी और एन पी आर को लेकर विधानसभा में सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित हो चुका है। नीतीश कुमार ने अपना अभिभाषण भी दिया है, कई सारे बातों को भी रखा है, लेकिन tejashwi yadav और नीतीश कुमार के बीच में जो नज़दीकियां बढ़ी, tejashwi yadav मुलाकात करने गए, इस पर बीजेपी के नेता जो हैं इस वक्त चुप हैं। लेकिन अचानक से जो इस तरीके की घटनाक्रम हुई है विधानसभा के अंदर, कार्य स्थगन प्रस्ताव को स्वीकृत किया गया, उसके बाद किस तरीके से प्रस्ताव को पारित किया गया, इस पर आ, क्या आगे में राजनीतिक हलचल होगी? इस वक्त राजद के वरिष्ठ नेता Shivanand Tiwari हमारे साथ हैं। जिस तरीके से नीतीश कुमार ने भी हामी भरी, सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित हुआ, झटका तो लगता है बीजेपी को लगा है,
देखिए, नीतीश कुमार बहुत ही चतुर माने राजनीतिज्ञ हैं, राजनीति के खिलाड़ी हैं और उनकी चतुराई में सत्ता की साधना भी शामिल है, सत्ता का के साधक हैं, इसलिए कोई काम ऐसा नहीं कर सकते हैं जिससे उनकी सत्ता जो है वो डगमगाने लगे। इस मामले में भी जिस ढंग से, जिस चालाकी के साथ उन्होंने सब कुछ किया, उसको लेकर के माने ये कयास लगाया जा रहा है कि नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी को अंधेरे में रख करके नेता प्रतिपक्ष के कहने पर ये एन पी आर और एन आर सी पर प्रस्ताव जो है पास कराया है। अब आप देख लीजिए कि एन पी आर का क्या मतलब है। नीतीश जी ने कहा कि ये तो पहले भी होता रहा है और सही बात है। जब महागठबंधन कांग्रेस पार्टी की सरकार थी उस समय दो हज़ार दस में नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर बना था। अब नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर पर जो ऐतराज़ किया जा रहा था वो इसलिए कि उसमें कुछ नए सवाल जोड़ दिए गए थे, जैसे आपके माता पिता का जन्म कहाँ हुआ और उनकी जन्म तिथि क्या है। तो बहुतों को अपने माता पिता के जन्म तिथि की जानकारी नहीं है, इसको लेकर विरोध हो रहा था। तो भारत सरकार की ओर से, नरेंद्र मोदी सरकार की ओर से रविशंकर स्पष्ट कर चुके थे कि इसका जवाब देना आवश्यक नहीं है। मतलब कि दो हज़ार दस का जो सवाल था और जो आपने जवाब दिया था वही जवाब आप यहाँ भी दीजिए। इस पर जो है, इसके खिलाफ जो प्रस्ताव पास कराया नीतीश जी ने, उस पर नरेंद्र मोदी सरकार को क्या ऐतराज होगा? जो वो कह रहे हैं इसको दूसरे भाषा में नीतीश कुमार कह रहे हैं। एन आर सी के बारे में भी प्रधानमंत्री का बयान आ चुका है कि एन आर सी के बारे में अभी कोई चर्चा नहीं है। वो नीतीश कुमार ने उसके खिलाफ भी प्रस्ताव पास किया, तो उससे क्या फर्क पड़ता है? भारतीय जनता पार्टी के नाराजगी का क्या कारण है? एक्चुअली नीतीश कुमार ने,
लेकिन चुप्पी साध रखी है बीजेपी ने, इस पर बातें निकल के आ रही है।
देखिए, बीजेपी की या किसी की नाराजगी जो है, नीतीश कुमार की जो एक छवि बनी हुई थी, नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी के साथ रहने के बावजूद एक सेकुलर छवि अपनी बनाई थी।
जब उन्होंने CAA के पक्ष में मतदान का किया, उसके बाद जो है लोगों को बहुत सदमा लगा। मुसलमानों का एक हिस्सा भी इनके बीजेपी में रहने के बावजूद इनको सेकुलर मानता था। तो असली जो लड़ाई हो रही है देश में, जो बेचैनी है शाहीन बाग से लेकर के और पूरे देश में जो शाहीन बाग बना हुआ है, उसकी बेचैनी क्या है? यही नागरिकता के कानून में जो संशोधन हुआ है उस पर। तो तेजस्वी जी ने जब ये सवाल उठाया कि भाई नागरिकता के कानून में CAA के खिलाफ भी प्रस्ताव पास होना चाहिए, नीतीश जी उससे इनकार कर गए और उन्होंने कहा कि भाई ये मामला Supreme Court में है, Supreme Court के फैसले का इंतजार किया जाए। नरेंद्र मोदी सरकार भी यही कह रही है कि Supreme Court के फैसले का इंतजार किया जाए। पिछले दिनों आप देखिए कि Supreme Court का जो भी फैसला हो रहा है वो सरकार के अनुकूल हो रहा है। अभी जो दिल्ली में दंगा हुआ और दंगे के बाद जो है रात में साढ़े बारह बजे दिल्ली हाई कोर्ट के जज मुरलीधरन जी के यहाँ जो हर्ष मंदर जी का ये में सुनवाई हुई कि जो घायल लोग हैं उनको जो है अस्पताल में नहीं जाने दिया जा रहा है, और उन्होंने ये कहा कि जो आग लगाने वाली भाषा बोली जा रही है, जिसको हेट स्पीच अंग्रेजी में कहा उन लोगों ने, हेट स्पीच देने वालों पर क्या कार्रवाई हो रही है। उसमें कपिल मिश्रा का सवाल आया, अनुराग ठाकुर का सवाल आया, प्रवेश वर्मा का सवाल आया। वहाँ पुलिस अफसर ने कहा कि हमने नहीं सुना है। कोर्ट में उसको पूरा सुनाया गया और ये कोर्ट ने कहा कि चौबीस घंटे के अंदर जो है आप जवाब दीजिए। वहाँ सरकार के वकील ने कहा कि साहब इससे पुलिस पर डेमोरलाइजेशन होगा। डबल भला बताइए, जज ने कहा कि पुलिस पर डेमोरलाइजेशन नहीं होगा, ये बिल्कुल माने उल्लंघन है कानून का, आप चौबीस घंटा के अंदर बताइए आप कब एफ I R करने जा रहे हैं। उनका ट्रांसफ़र पहले से ये सही है कि मुरलीधरन जी का ट्रांसफ़र जो है Supreme Court के कॉलेजियम के सिफारिश पर हो चुका था और उन्होंने भी सहमति दे दी थी, लेकिन बीच सुनवाई के बीच चौबीस घंटा उन्होंने समय दिया था, तो चौबीस घंटा के बाद अगर उनका ट्रांसफ़र होता, ऑर्डर निकलता, कोई झंझट नहीं था। लेकिन उसके बीच में इनको यहाँ से रात रात में ही ऑर्डर निकाल करके उनको हटा दिया गया। और दूसरे जज ने जब सुनवाई की तो सरकार के इच्छा के मुताबिक एक महीने का समय दे दिया, माने एफ I R करने में क्या कब करेंगे या क्या दिक्कत है।
आपके कहने का था कि सरकार के अनुकूल ही सभी।
सरकार ने सरकार जुडिशियरी को जिस ढंग से मैनिपुलेट कर रही है और अपने अनुकूल जो है जजमेंट ले रही है, वैसी स्थिति में नीतीश जी जैसा आदमी जो गांधी लोहिया की बात करता है, क्या आंख बंद करके अपने विवेक पर ताला लगा करके संविधान की जो मूल भावना है उसकी हत्या करने वाला जो फैसला है Supreme Court करता है या हाई कोर्ट करता है, उसको हम कबूल कर लेंगे?
हम उस आदेश का विरोध करेंगे और विरोध के एवज में जो सजा होगी हम भुगतने के लिए तैयार रहेंगे, लेकिन आंख बूंद करके हम कैसे मानेंगे। इसलिए नीतीश कुमार जी ने जो एन पी आर और एन आर सी के खिलाफ प्रस्ताव किया, प्रस्ताव पास किया, उस वो वो सोची समझी नीति थी कि हमारा जो इमेज खराब हुआ, हमारी छवि जो है माने दूषित हुई है caa के समर्थन से, उसको फिर से माने दाव खेला इन्होंने कि छवि में को जितना हम बचा सके बचा लें। इसमें उनको सफलता भी मिली और भारतीय जनता पार्टी से अलग होने का भी कोई सवाल नहीं है। लेकिन बहुत लोग उत्साहित हो गए एन पी आर और मैंने मांझी जी ने तो कह दिया कि उनसे बड़ा चेहरा नहीं है, और एक अखबार ने हेडलाइन लगा के फ्रंट पेज पर ही खबर छापा। तो कुछ सफलता उनको मिली है इमेज को सही में। जब तक लोग नहीं समझ रहे हैं तब तक भुलावे में रहेंगे, लेकिन असली बात यह है कि नीतीश कुमार ने बहुत चतुराई के साथ ये प्रस्ताव पास किया है जिसमें बीजेपी को भी एतराज़ नहीं होगा और इनका जो सत्ता की जो साधना है वो भी जो है सफल होगी।
देखिए, दो तरफा फैसला आ, आता है अक्सर, लेकिन ऐसा काम किया है नीतीश कुमार ने, ऐसा विपक्ष कह रही है कि उन्हें फ़ायदा होगा, उन्हें अपनी छवि सुधारने का कहीं ना कहीं ये अवसर मिला है और इसमें वो कामयाब होते हुए भी दिख रहे हैं। लेकिन आने वाले समय में क्या लोगों को सच्चाई पता चल पाएगी? क्या लोग सच में नीतीश कुमार को ही वोट देंगे? ये बिहार में एक बड़ा सवाल रहेगा। LiveCities देखते रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।